सद्दाम हुसेन दोस्तों ये वो नामें जिसे सुनकर अमेरिका और बिटेन जैसे देश आज भी खोफ खाते हैं जी हाँ दोस्तों वही सद्दाम हुसेन जिन्नोंने अरब देश इराक पर करीब 20 सालों तक हुकूमत की थी और अपनी हुकूमत में इराक को एक पावरफुल कंट्री बना दिया था सद्दाम हुसेन ने इराक में सेकडो अस्पतालो और युनिवर्सिटियों का भी निर्मान करवाया था सद्दाम के दोर में इराक सुन्नी जगत का सबसे ताकतवर देश हुआ करता था सन 2003 में अमेरिका के इराक पर हमले के बाद सद्दाम हुसेन को अपने ही देश में गिरफतार कर लिया गया और 30 दिसंबर 2006 को उत्तरी इराक के अंदर उन्हें फासी पर चड़ा दिया गया दोस्तो सद्दाम उसेन को फासी पर क्यों चड़ाया गया और अमेरिका से इनकी क्या दुश्मनी थी इस पर हमने पहले से एक वीडियो बना रखिये जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्चन में भी मिल जाएगा